अगर इंदी में कहा जाए तो वर्ग, इस टोपिक इस रिलेटेट विद मैथमेटिक्स, आज हम लोग देखेंगे कि कोई भी बड़ी से बड़ी संख्या का अगर हमें वर्ग प्राप्ट करना है जिसके खाइ जिसके जो में पॉइन्ट द्याम रगना है उसके इकाइ में फाय होना चाहिए इस रिलेटेट भी बिड मतलब ह идет ऻिनीट में फाय होना ही चाहिए और एक्जामपल मैं आप लोगों को बता रहा हूं जैसे 25, 65, 35, 45 आप लोगों ने देखा कि इसके जो काई है इसमें 5 एविलेबल है मतलब याँ यूनिक्स जो है आपकी 5 है तो इसके लिए हम लोग को साटरिक्स देखेंगे जिसका यूज करके हम कम से कम समय में कोई जो करना है तो आप अगर सिंपल लेंग्वेज में जाता है तो यह होता है कि आपको 25 इंटू 25 करना हुगा जिसमें आपका काफी समय कंजिम होगा मतलब आपका काफी समय जाएगा पर अगर हम आज जो मैं आप लोगों के सामने साटरेक्स बता रहा हम स्क्वेल फाइंड आउ आप इक आई के आउंग में 102 अदर कोई संख्या है वो इस ट्रीक को अपलाइ करते हैं तो इस बियर रॉम मतलब यह आपकी ट्रीक है यह गलत है तो आज हम आपको सामने करता हूँ है आपको इसमें स्प्ली जो ट्रीक है 25 आपको लोगों के सामने दिया हुआ है आपको इ मैंने ट्रंबस की मतलब जो सेज बचा हुआ है उसमें उसके बाद जो नेक्स संख्या यूज होती है यहां पर 2 दिया हुआ है तो 2 के बाद मैथमेटिक्स में जो नेक्स डिजिक यह नंबर आता है वह आता है 3 इसे मुंटिप्लाइ कर दिजिए 2 3s are 6 मतलब 25 स्क्वेर जो और उसके बाद 9 के बाद आता है 10, 9 into 10, 90 मतलब जो आपका आंसर होगा हो 9025 स्क्वेर रुट और 95 अगर अगर हम इसे लेंडिक प्रोसेश में हमने जो अग्जाम्पल जो सॉल्ट किये यह हमें प्राफ्त हुआ 625 यह हमारा आंसर सही है या नहीं है तो हम इसे सॉल्ट करने करते हैं तो 5 into 5, 25 करी करेगा 2, 5 to 10, 12, 2 5s are 10, 2 2s are 4, करी बचा 1, 5, 5 to 6 तो आप में देखा कि इस आंसर 625 होगया जो कि हमारा आंसर राइट है यूनिट प्लस जो हमारा जो लाज़ डीजित है इसमें आपको एक ही चीजिज़ा आता है यह कि अगर हमें square निकालना है कोई भी चोटी संक्या बड़ी संक्या का unit प्लस डीजित 5 होना चाहिए मतलब आपका जो यूनिट है और जो लास्ट डीजी ट्राइलियर हमेशा फाइन भी होना चाहिए सो फ्रेंट्स आज हमने देखा कि सॉल्टर एक्स आमने कैसे इजीली फाइंड आउट कर गया है इसमें आपको ही बड़ी से बड़ी संख्या भी इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं थैंक्यू